explore India with Vikas में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम लद्दाख कैसे घूमने जाएं इस पर विस्तार से चर्चा करेंगे। लद्दाख एक बेहद खूबसूरत टूरिस्ट डेस्टिनेशन है। यह स्थान अधिकतर भारतीय पर्यटकों की सूची में शीर्ष स्थान पर रहता है। नीला आसमान, विशाल बंजर पहाड़, पहाड़ की चोटी पर बर्फ और झील का साफ सुथरा नीला पानी, ये सब ऐसी चीज़ें हैं जो आपको केवल लद्दाख में ही देखने को मिलेंगी। एडवेंचर के शौकीन लोगों के लिए तो लद्दाख किसी जन्नत से कम नहीं है। यदि आपने लद्दाख घूमने का प्लान बनाया है तो आपके मन में सबसे पहला सवाल यह उत्पन्न होता है कि लद्दाख किस समय घूमने जाना चाहिए। तो इसका जवाब यह है कि अप्रैल से जून के बीच का समय लद्दाख की यात्रा के लिए सबसे अच्छा समय माना जाता है। अप्रैल से जून के बीच पर्यटकों के लिए लद्दाख के सभी रास्ते खुले रहते हैं, आकाश साफ रहता है तथा इस दौरान लद्दाख की सुंदरता अपने चरम पर होती है। लद्दाख में अप्रैल से जून के बीच तापमान लगभग 15 डिग्री सेल्सियस से 30 डिग्री सेल्सियस के बीच रहता है, जबकि जुलाई से सितंबर तक तापमान 3 डिग्री सेल्सियस से 17 डिग्री सेल्सियस के बीच तथा अक्टूबर से मार्च के दौरान तापमान 0 डिग्री सेल्सियस से 15 डिग्री सेल्सियस के बीच रहता है तथा जुलाई से मार्च के महीनों में लद्दाख के बहुत सारे रास्ते बर्फ तथा बारिश के कारण बंद रहते हैं। इसलिए हमारी आपको सलाह है कि आप लद्दाख घूमने का प्लान केवल अप्रैल से जून के बीच ही बनाइएगा। आपने यह तो तय कर लिया कि आपको लद्दाख कब जाना है। अब आपके सामने दूसरा सवाल यह उत्पन्न होता है कि लद्दाख कैसे पहुंचे। तो इसका जवाब यह है कि लद्दाख जाने के लिए हवाई जहाज, ट्रेन और बस आदि के कई विकल्प उपलब्ध हैं। आप अपनी सुविधा के अनुसार किसी भी साधन से लद्दाख पहुंच सकते हैं। यदि आप बस द्वारा लद्दाख की संयुक्त राजधानी लेह जाना चाहते हैं तो इसके लिए दो रूट उपलब्ध हैं, एक श्रीनगर से लेह तथा दूसरा मनाली से लेह। इन दोनों रास्तों से लेह के लिए सरकारी और निजी बसें चलती हैं। यदि आप श्रीनगर से लेह पहुंचने के लिए बस पकड़ते हैं तो आप जोजिला दर्रा होते हुए लेह पहुंचेंगे और यदि आप मनाली से बस पकड़ते हैं तो रोहतांग दर्रे से होते हुए लेह लद्दाख पहुंचेंगे। बसों के लिए श्रीनगर तथा मनाली के दोनों मार्ग 10 से 15 अप्रैल के बाद ही खुलते हैं। यदि आप नई दिल्ली से बस से लद्दाख जाने की योजना बना रहे हैं तो लद्दाख पहुंचने में न्यूनतम चार दिन लगेंगे। यदि आप श्रीनगर से लेह लद्दाख जाना चाहते हैं तो श्रीनगर से लेह लद्दाख की दूरी 425 किलोमीटर है तथा यात्रा में दो दिन का समय लगता है। बस सुबह आठ बजे डल लेक के पास स्थित टूरिस्ट रिसेप्शन सेंटर से प्रारंभ होती है। बस सोनमर्ग तथा द्रास होते हुए शाम को कारगिल पहुंचती है तथा रात को आपको कारगिल में ही रुकना होता है। रात में रुकने तथा खाने का खर्च आपको अलग से देना होता है। अगले दिन यही बस सुबह आठ बजे वापस अपनी यात्रा प्रारंभ करती है तथा शाम को तीन से चार बजे लद्दाख की संयुक्त राजधानी लेह पहुंच जाती है। बस का दो दिन का कुल किराया लगभग तेरह सौ रुपये है।
यदि आप बस द्वारा मनाली से लेह लद्दाख जाना चाहते हैं तो यात्रा में दो दिन का समय लगता है तथा मनाली से लेह की दूरी 475 किलोमीटर है। आपको सबसे पहले अपने गृहनगर से मनाली आना होगा। मनाली से ही लेह पहुंचा जा सकता है। लेह के लिए बस सुबह 10 बजे Himachal Pradesh road transport centre Manali से प्रारंभ होती है। बस अटल टनल से गुजरते हुए दोपहर में दो से तीन बजे केलोंग पहुँचती है तथा रात भर आपको केलोंग में ही रुकना होता है। यहाँ पर रुकने तथा खाने का खर्च आपके बस टिकट में ही सम्मिलित होता है, अर्थात आपको रात रुकने तथा खाने का खर्च अलग से नहीं देना होता है। अगले दिन यह बस सुबह चार बजे वापस अपनी यात्रा प्रारंभ करती है तथा शाम को छः बजे लद्दाख की संयुक्त राजधानी लेह पहुँच जाती है। बस का कुल किराया लगभग उनतीस सौ रुपये है। यदि आप एडवेंचर के शौकीन हैं तो जीप या बाइक से भी मनाली से लेह लद्दाख जा सकते हैं। अकेले बाइक से श्रीनगर के रास्ते से लेह लद्दाख जाना बहुत खतरनाक माना जाता है। यदि आप बाइक या जीप से ही लेह लद्दाख जाना चाहते हैं तो हमारी आपको सलाह है कि आप मनाली से ही लेह लद्दाख की यात्रा कीजिएगा। यदि आप ट्रेन द्वारा लद्दाख जाना चाहते हैं तो लद्दाख का निकटतम railway station Jammu Tawi railway station है, जो लद्दाख से 700 किलोमीटर दूर है। इस रेलवे स्टेशन पर दिल्ली, कोलकाता, मुंबई और अन्य कई महत्वपूर्ण स्थानों से ट्रेनें आती हैं। जम्मू तवी रेलवे स्टेशन से आप बस या टैक्सी द्वारा पहले श्रीनगर तथा वहाँ से लद्दाख पहुँच सकते हैं। बस द्वारा जम्मू से लद्दाख तक पहुँचने में कम से कम तीन दिन लगेंगे। यदि आपके साथ छोटे बच्चे या बुजुर्ग लोग हैं तो भूल कर भी इस तरीके से लद्दाख मत जाइएगा, क्योंकि लद्दाख पहुँचने का यह सबसे असुविधाजनक तरीका है। अब हम एरोप्लेन से लद्दाख कैसे पहुँचे, इस पर चर्चा करते हैं। गौरतलब है कि लद्दाख की राजधानी लेह में एयरपोर्ट स्थित है, जिसका नाम कुशोक बकुला रिम्पोचे एयरपोर्ट है। एयर इंडिया, इंडिगो और स्पाइस जेट जैसी एयरलाइंस की नई दिल्ली, मुंबई, बेंगलोर, हैदराबाद, अहमदाबाद आदि कई बड़े शहरों से कई फ्लाइट्स लेह आती हैं। नई दिल्ली से लेह तक हवाई मार्ग से पहुँचने में केवल डेढ़ घंटे का समय लगता है। दिल्ली से लेह लद्दाख तक पहुँचने का यह सबसे अच्छा तथा सबसे सस्ता विकल्प है। फ्लाइट का किराया भी लगभग तीन हज़ार रुपये ही है। यदि आप अपने परिवार के साथ लेह लद्दाख घूमने जाना चाहते हैं तो हमारी आपको सलाह है कि आप फ्लाइट से ही लेह लद्दाख जाइएगा, क्योंकि इससे समय तथा पैसों की बहुत बचत होगी। लेह के एयरपोर्ट अथवा बस स्टैंड पर पहुँचने के बाद आप टैक्सी से अपने होटल के लिए प्रस्थान करें। टैक्सी आपको एयरपोर्ट पर या बस स्टैंड पर आसानी से मिल जाएगी। आप होटल ऑनलाइन ही बुक करें, क्योंकि लेह पहुँचने के बाद यदि आप होटल की खोजबीन करेंगे तो होटल भी अच्छा नहीं मिलेगा तथा होटल वाले मनमाना किराया वसूल करेंगे। साथ ही आपका बहुत सारा समय बर्बाद हो जाएगा, इसलिए होटल ऑनलाइन ही बुक करें। लेह में आप चेंगस्पा रोड पर स्थित होटल में ही रुकें। लेह में चेंगस्पा रोड पर स्थित होटल्स ठहरने का सबसे अच्छा विकल्प है। आप केवल एक से दो हज़ार रुपये में चेंगस्पा रोड पर स्थित होटल्स में रूम बुक कर सकते हैं। लद्दाख में आपको कहीं भी थ्री स्टार या फाइव स्टार होटल नहीं मिलेंगे, परंतु होटल्स में सुविधाएँ बहुत अच्छी मिलेंगी तथा होटल का स्टाफ आपकी खातिरदारी ऐसे करेगा जैसे आप कोई राजा महाराजा हो। यहाँ का सेवा भाव आपका मन मोह लेगा। लेह के चेंगस्पा रोड पर होम स्टे या टेंट का विकल्प भी उपलब्ध रहता है, जो होटल से बहुत कम दाम में लगभग 500 से 1000 रुपये प्रतिदिन में मिल जाता है। लेह में अपने होटल में चेक इन करने के बाद आप नहाकर तथा होटल के ही रेस्टोरेंट में लंच कर लें। लंच करने के बाद आप अपनी होटल, होम स्टे या टेंट में ही रेस्ट करें। इसका कारण यह है कि ऑक्सीजन की भारी कमी तथा हाई एल्टीट्यूड के कारण आपको लेह पहुँचते ही एक्यूट माउंटेन सिकनेस AMS महसूस होगी। आपको सरदर्द, उल्टी, बेचैनी तथा चलने फिरने में भी दिक्कत होगी। इसलिए आपको लेह पहुँचते ही घूमने के लिए नहीं निकल जाना है। आपको पहले दिन अपनी होटल में ही रेस्ट करना है ताकि आपका शरीर लेह के मौसम का अभ्यस्त हो जाए। एक बात और याद रखें कि यदि आपके साथ बुजुर्ग लोग हैं तो आप अपने होटल में चेक इन करते ही रिसेप्शन से पोर्टेबल ऑक्सीजन सिलेंडर ले लीजिएगा। यह ऑक्सीजन सिलेंडर आपको केवल पाँच सौ रुपये में मिल जाएगा। यदि आपके परिवार में किसी को सांस लेने में दिक्कत हो तो आप इस ऑक्सीजन सिलेंडर का उपयोग कर सकते हैं। सांस लेने में दिक्कत केवल कुछ समय ही होगी तथा यह ऑक्सीजन सिलेंडर आपकी उस दौरान बहुत मदद करेगा। आप अपने होटल में रात का डिनर करके रेस्ट करें। इस प्रकार लद्दाख ट्रिप का आपका पहला दिन समाप्त होता है। अगले दिन अर्थात दूसरे दिन आप सुबह उठकर फ्रेश होकर तथा नहाकर अपने होटल में ब्रेकफास्ट करें। ब्रेकफास्ट करने के बाद यदि आप अपने आप को तथा अपने परिवार को स्वस्थ तथा फिट महसूस कर रहे हो तो ही होटल से बाहर घूमने का प्लान बनाइएगा। यदि आपके परिवार में से किसी को भी एक्यूट माउंटेन सिकनेस आज भी महसूस हो रही हो तो आप एक दिन और अपने होटल में ही अपने परिवार के साथ रेस्ट करें। लेह में आपको अथवा आपके परिवार को एक्यूट माउंटेन सिकनेस हो तथा आप घूमने की जल्दबाजी करेंगे तो यह शरीर के लिए बहुत घातक सिद्ध हो सकता है। यह याद रखें कि ऑक्सीजन की भारी कमी से लद्दाख में पहुँचते ही सरदर्द, उल्टी, बेचैनी, घबराहट तथा चलने फिरने में दिक्कत लगभग सभी टूरिस्टों को होती है, चाहे वह कितने ही फिट क्यों ना हो। इसलिए चिंता की कोई बात नहीं है, आप 6 से 48 घंटे के भीतर लद्दाख के वातावरण के अभ्यस्त हो जाएँगे तथा शारीरिक समस्याएँ भी स्वतः ही खत्म हो जाएँगी। इसके बाद आप लद्दाख घूमने जाइएगा। आप अपने होटल से ही पूरे दिन के लिए टैक्सी बुक कर लें। अब आप दूसरे दिन ब्रेकफास्ट करने के बाद लेह सिटी के लोकल अट्रैक्शंस देखने निकल जाइए। लद्दाख की राजधानी लेह पहुँचने के बाद आप सबसे पहले लोकल साइट सीइंग ही कीजिएगा, क्योंकि लद्दाख के हाई एल्टीट्यूड वाले स्थानों पर आप एक दो दिन बाद जाएँगे तो यह आपके शरीर के लिए अच्छा रहेगा। एक बात और याद रखें कि यदि टैक्सी वाला आपसे कहे कि आप तीन या चार दिन का लद्दाख ट्रेवल पैकेज बुक कर लीजिए तो आप बिल्कुल भी ऐसा मत कीजिएगा। इसके लिए वो आपसे 25 से पैंतीस हज़ार रुपये मांगेगा, जबकि यदि आप डेली बेसिस पर टैक्सी बुक करेंगे तो वह आपको अधिकतम तीन से चार हज़ार रुपये प्रतिदिन में पड़ेगी। यदि और पैसे की बचत करनी हो तो शेयर टैक्सी भी आप हायर कर सकते हैं। यह याद रखें कि लद्दाख में सबसे ज़्यादा खर्च ट्रेवलिंग पर ही होता है। लेह में आप सबसे पहले शांति स्तूप देखने जाइएगा। यह शांति स्तूप लेह सिटी सेंटर, जिसे लेह का मुख्य बाजार कहते हैं, से केवल पाँच किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यह शांति स्तूप विश्व का सबसे ऊंचा स्तूप है। इस स्तूप के व्यू पॉइंट से लेह शहर का बेहद खूबसूरत नज़ारा देखने को मिलता है। शांति स्तूप देखने के बाद आप लेह पैलेस, जिसे लाहचेन पलखर के नाम से भी जाना जाता है, उसे देखने जाइएगा। यह पैलेस शांति स्तूप से केवल तीन किलोमीटर दूर है। गौरतलब है कि लेह पैलेस अपने समय की सबसे ऊंची इमारतों में से एक है, जिसमें कुल नौ मंजिलें हैं। यदि आपके पैर साथ दे तो आप पूरी नौ मंजिलों का भ्रमण कर सकते हैं, कोई रोक टोक नहीं है। यह महल पूरे लेह शहर का सबसे मनोरम दृश्य प्रस्तुत करता है। गौरतलब है कि इस पैलेस में सत्रहवीं शताब्दी में राजा नामग्याल का परिवार रहता था। इस पैलेस को देखने के बाद आप काफ़ी थकान महसूस करेंगे, इसलिए आप इस पैलेस के भ्रमण के बाद लेह सिटी में कहीं भी अच्छे से रेस्टोरेंट में लंच कर लें। इसके बाद आप शे पैलेस तथा शे मोनेस्ट्री देखने जाइएगा, जो कि लेह से 19 किलोमीटर दूर है। शे पैलेस को लाहचेन पालजीगॉन के नाम से भी जाना जाता है। इस महल का उपयोग लद्दाख के राजाओं द्वारा गर्मियों के मौसम में रहने के लिए किया जाता था। इसके बाद आप लेह लौटते समय लेह से केवल चार किलोमीटर दूर स्थित hall of fame war memorial देखने जाइएगा। इस hall of fame war memorial में लद्दाख में सियाचिन ग्लेशियर व कारगिल में पाकिस्तान से हुए युद्धों के साथ अन्य सैन्य अभियानों में भारतीय सेना की उपलब्धियों के साथ क्षेत्र की कला व संस्कृति को भी संजोया गया है। यह वार मेमोरियल देखने के बाद भारतीय सैनिकों की उपलब्धियां देखकर आपका सीना गर्व से चौड़ा हो जाएगा। अब आप वापस लेह आ जाइएगा। इसके बाद आप टैक्सी वाले को पेमेंट करके टैक्सी छोड़ दें तथा पैदल पैदल लेह के बाजार में घूमें तथा शॉपिंग करें। वहीं पर किसी रेस्टोरेंट में डिनर कर लें तथा उसके बाद पैदल पैदल अपनी होटल में आ जाएं। यदि आपकी होटल लेह बाजार से ज़्यादा दूर हो तो टैक्सी को ना छोड़ें, टैक्सी से होटल पहुंचकर टैक्सी को छोड़ें तथा होटल में आकर रेस्ट करें। इस प्रकार लद्दाख में आपका दूसरा दिन समाप्त होता है। तीसरे दिन सुबह जल्दी अपनी होटल में ब्रेकफास्ट करें तथा होटल से जितनी जल्दी हो सके चेकआउट करें। इसके बाद आप अपने होटल के बाहर से या होटल के रिसेप्शन से लद्दाख के सबसे famous tourist attraction pangong lake को देखने के लिए टैक्सी बुक करें। लेह से pangong lake की दूरी 223 किलोमीटर है तथा यात्रा में लगभग छः घंटे का समय लगता है।
pangong lake trip के लिए आपको दो दिन के लिए टैक्सी बुक करनी पड़ेगी, क्योंकि pangong lake देखकर उसी दिन वापस रात में लेह लौटना बहुत मुश्किल होता है तथा एक दिन में आप pangong lake ठीक ढंग से explore भी नहीं कर पाएंगे तथा सकरे तथा खतरनाक रास्तों के कारण रात का सफ़र लद्दाख में बहुत रिस्की माना जाता है। टैक्सी का दो दिन का आने जाने का किराया लगभग सात हज़ार रुपये होगा। यदि यात्रा खर्च कम करना है तो आप शेयर टैक्सी से भी केवल तीन हज़ार रुपये में pangong lake देखकर आ सकते हैं। pangong lake के रास्ते में कई सारे खूबसूरत टूरिस्ट स्पॉट्स भी आएंगे जो आपको आपका टैक्सी वाला दिखाता हुआ ले जाएगा। यदि आपको लंच करना हो तो आप pangong lake के रास्ते में कुछ अच्छे रेस्टोरेंट मिलेंगे, वहां पर लंच कर सकते हैं। यदि आप लेह से सुबह नौ बजे pangong lake के लिए निकलते हैं तो pangong lake तक आप दोपहर तीन बजे तक पहुंच जाएंगे। यदि आप रास्ते में रुकते रुकते चलेंगे तो एक से दो घंटे और बढ़ जाएंगे। pangong lake पहुंचकर आप सबसे पहले अपनी ऑनलाइन बुक होटल में चेक इन करें। आप pangong lake पर स्थित होटल एक दिन पहले ही लेह से ऑनलाइन बुक कर सकते हैं। यदि आपने pangong lake पर होटल ऑनलाइन बुक नहीं किया है तो भी कोई दिक्कत नहीं होगी। आप pangong lake पहुंचकर भी तत्काल होटल या टेंट बुक कर सकते हैं। तत्काल होटल या टेंट बुक करने पर वह थोड़े महंगे पड़ते हैं। यहाँ टेंट का रेट एक हज़ार रुपये तथा होटल का रेट दो हज़ार रुपये प्रतिदिन के लगभग होता है। एक बात और याद रखें कि यहाँ पर आपको टेम्परेरी कंस्ट्रक्शन वाले बहुत साधारण होटल ही मिलेंगे, क्योंकि यहाँ परमानेंट कंस्ट्रक्शन की मनाही है। होटल या टेंट बुक करते समय सबसे महत्वपूर्ण बात यह ध्यान रखें कि होटल या टेंट pangong lake के किनारे ही हो, चाहे 200 या 400 रुपये ज़्यादा ही क्यों ना देने पड़े, होटल आप pangong lake के किनारे ही बुक कीजिएगा। इसका कारण यह है कि pangong lake के किनारे के होटल या टेंट से pangong lake का जादुई नज़ारा दिखता है। होटल में चेक इन करने के बाद आप चाय नाश्ता करके pangong lake देखने तत्काल निकल जाएं। गौरतलब है कि pangong lake की लंबाई 135 किलोमीटर है, जो भारत और चीन दोनों देशों में फैली हुई है। इस झील के लगभग 45 किलोमीटर हिस्से पर भारत का कब्जा है, जबकि शेष 90 किलोमीटर हिस्से पर चीन का कब्जा है। pangong lake अपने रंगों को बदलने के लिए पूरे विश्व में मशहूर है। इस झील का रंग सूर्य के प्रकाश के बदलते कोण के कारण कभी नीला, कभी लाल और कभी-कभी हरा भी दिखलाई पड़ता है। इस झील के पास बहुत सारी फिल्मों की शूटिंग हुई है, लेकिन आमिर खान की थ्री इडियट मूवी ने इस लेक को वर्ल्ड फेमस कर दिया है। इस झील तथा इसके आसपास का वातावरण आपको मंत्रमुग्ध कर देगा। आप इस लेक पर वह जगह भी देखिएगा जो थ्री इडियट मूवी में दिखाई गई है। आप यहाँ पर सेल्फी पॉइंट्स पर अविस्मरणीय सेल्फी भी लीजिएगा। स्वर्ग अर्थात जन्नत क्या होती है, उसके साक्षात दर्शन आपको यहाँ हो जाएंगे।
आप अपनी पूरी शाम इस लेक के किनारे ही बिताइएगा। एक बात और याद रखिएगा कि इस लेक में बोटिंग नहीं की जा सकती है तथा वाटर स्पोर्ट्स की भी सख्त मनाही है, क्योंकि यह लेक भारत तथा चीन के बीच स्थित लाइन ऑफ कंट्रोल पर स्थित है। लेक पर शाम बिताने के बाद आप अपनी होटल में आ जाएं तथा डिनर करके होटल के बाहर जलती हुई लकड़ियों के बीच कैंप फायर के साथ स्थानीय नृत्य संगीत का आनंद लीजिएगा। इसके बाद आप अपने टेंट या रूम में रेस्ट करें। इस प्रकार लद्दाख में आपका अविस्मरणीय तीसरा दिन समाप्त होता है। अगले दिन अर्थात चौथे दिन आप सुबह जल्दी उठकर फ्रेश होकर pangong lake पर सनराइज को एंजॉय कीजिएगा। इसमें कोई दो मत नहीं है कि ऐसा सुंदर सूर्योदय आपने अपने पूरे जीवन में नहीं देखा होगा। इसके बाद आप अपने होटल के बाहर जो टेबल चेयर लगी होती हैं वहाँ पर बैठकर ब्रेकफास्ट तथा चाय कॉफ़ी का लुत्फ लीजिएगा। इसके बाद आप एक बार और लेक के किनारे घूम आइएगा, क्योंकि क्या पता इस प्रकार की सुबह जीवन में फिर देखने को मिले या ना मिले। इसके उपरांत आप अपने होटल में आकर नहाकर तैयार हो जाएं तथा होटल से चेकआउट करें। इसके बाद आप अपने होटल से वापस लेह के लिए प्रस्थान करें। यह बात लिख लीजिएगा कि आपकी टैक्सी आपको लेकर तो लेह जा रही होगी, परंतु आपका मन pangong lake को ही याद कर रहा होगा। आपका मन करेगा कि वक्त यहीं रुक जाए और आप pangong lake पर ही अपना पूरा जीवन बिता दें, परंतु हम यह जानते हैं कि यह हो नहीं सकता, इसलिए अपने मन को समझाकर लेह की ओर प्रस्थान करें। रास्ते में कई सारे सुंदर स्थानों को देखते हुए किसी स्थानीय रेस्टोरेंट में लंच भी कर लें। इसके बाद आप लेह पहुंचकर अपने होटल में चेक इन करें। आप चाहें तो उसी होटल में रुक सकते हैं जिसमें आप लेह में शुरुआत में दो दिन रुके थे, अथवा आप किसी नई होटल या टेंट में भी रुक सकते हैं। इसके बाद आप चाय नाश्ता करके अपने होटल से पैदल पैदल लेह के बाजार में शॉपिंग करने या घूमने निकल जाइए। इसके बाद अपने होटल में आकर डिनर करें तथा रेस्ट करें। अगले दिन अर्थात पांचवें दिन आप अपने होटल में सुबह का ब्रेकफास्ट करें तथा शाम वेली घूमने के लिए तैयार हो जाएं। इसके बाद आप अपने होटल के रिसेप्शन या पास के टैक्सी स्टैंड से शाम वैली घूमने के लिए टैक्सी बुक करें। शाम वैली श्रीनगर लेह राजमार्ग के आसपास का सुंदर क्षेत्र कहलाता है। शाम वैली में अलची, लिकिर, बसगो, जांस्कर और सिंधु नदी संगम, निम्मू, मैग्नेटिक हिल, गुरुद्वारा पाथेर साहिब आदि का भ्रमण शामिल है। यह पूरी राउंड ट्रिप लगभग 140 किलोमीटर की होगी तथा इस ट्रिप में 9 से 10 घंटे लगेंगे। टैक्सी का किराया लगभग तीन हज़ार रुपये लगेगा। इस ट्रिप में आप सबसे पहले गुरुद्वारा पत्थर साहिब देखने जाइएगा। ऐसा कहा जाता है कि इस गुरुद्वारे में एक ऐसा पत्थर है जिसे श्री गुरु नानक देव ने स्पर्श किया था। इस गुरुद्वारे का निर्माण भारतीय सेना ने किया है। यह गुरुद्वारा लेह से लगभग 22 किलोमीटर दूर है। इस गुरुद्वारे में दर्शन करने तथा अरदास करने के बाद आप मैग्नेटिक हिल देखने जाइएगा।
यह मैग्नेटिक हिल पत्थर साहिब गुरुद्वारे से केवल 8 किलोमीटर तथा लेह से इसकी दूरी लगभग 30 किलोमीटर है। मैग्नेटिक हिल समुद्र स्तर से लगभग 14,000 फीट की ऊंचाई पर स्थित है। उल्लेखनीय है कि मैग्नेटिक हिल को ग्रेविटी हिल भी कहा जाता है, जहां पर वाहन गुरुत्वाकर्षण बल अर्थात ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से अपने आप न्यूट्रल गियर में भी पहाड़ी की तरफ ऊपर बढ़ते जाते हैं। मैग्नेटिक हिल में ऑप्टिकल भ्रम के कारण हमें ऐसा लगता है कि हमारी गाड़ी न्यूट्रल गियर में पहाड़ी पर चढ़ रही है। लद्दाख जाने वाला हर पर्यटक इस मैग्नेटिक हिल के जादुई फिनोमिना को देखने जरूर जाता है। आपकी गाड़ी का ड्राइवर भी इस जादुई घटना को आपकी आंखों के सामने करके दिखाएगा। मैग्नेटिक हिल देखने के बाद आप थोड़ा आगे जांस्कर नदी तथा सिंधु नदी के संगम को देखिएगा, जहां पर आप रुककर सुंदर सेल्फी भी ले सकते हैं। इसके बाद आप बासगो पैलेस तथा बासगो मोनेस्ट्री देखने जाइएगा। बासगो पैलेस मिट्टी का बना होने से वर्तमान में कई जगह से टूट फूट गया है, परंतु फिर भी इस महल की सुंदरता का कोई जवाब नहीं है। बासगो पैलेस तथा बासगो मोनेस्ट्री लेह से 40 किलोमीटर तथा जांस्कर नदी तथा सिंधु नदी के संगम से केवल 4 से 5 किलोमीटर दूर है। बासगो पैलेस तथा बासगो मोनेस्ट्री देखने के बाद आप लिकीर मोनेस्ट्री देखने जाइएगा। लिकीर मोनेस्ट्री बहुत ही सुंदर तथा भव्य मोनेस्ट्री है। लिकीर मोनेस्ट्री लेह से बावन किलोमीटर दूर स्थित है तथा बासगो पैलेस तथा बासगो मोनेस्ट्री से केवल 12 किलोमीटर दूर है। लिकीर मोनेस्ट्री देखने के बाद इस मोनेस्ट्री के पास ही कई अच्छे रेस्टोरेंट है, वहां आप लंच कर लें। लिकीर मोनेस्ट्री देखने तथा लंच करने के बाद आप आलची गांव में स्थित आलची मोनेस्ट्री तथा टेम्पल कॉम्प्लेक्स, जिसे संयुक्त रूप से आलची गोम्पा कहते हैं, देखने जाइएगा। आलची गोम्पा लेह से 70 किलोमीटर दूर है तथा बासगो पैलेस तथा बासगो मोनेस्ट्री से लगभग 18 किलोमीटर दूर है। आलची गोम्पा बहुत विस्तृत क्षेत्र में फैला हुआ है। एक बात और याद रखें कि आलची मोनेस्ट्री द्वारा समत्सक कैंप भी संचालित है, जहां आप चाहें तो रात भर स्टे भी कर सकते हैं। कई सारे टूरिस्ट समत्सक कैंप में रात रुकते हैं तथा अगले दिन लेह के लिए प्रस्थान करते हैं। समत्सक कैंप का भोजन भी बहुत स्वादिष्ट तथा हेल्दी होता है। यहाँ पर आपको स्थानीय भोजन भी चखने को मिलेगा। आलची गुम्पा देखने के बाद आप लेह के लिए प्रस्थान करें। आप यदि बीच में कहीं नहीं रुकते हैं तो दो से ढाई घंटे में वापस लेह पहुंच जाएंगे। इसके बाद आप अपने होटल में जाकर डिनर करें तथा रेस्ट करें। अगले दिन अर्थात छठे दिन आप सुबह जल्दी से ब्रेकफास्ट कर लें तथा होटल के रिसेप्शन से या पास के टैक्सी स्टैंड से दिन भर के लिए लगभग तीन हज़ार रुपये में टैक्सी बुक करके दुनिया के सबसे ऊंचे मोटरेबल रोड खारदुला पास से होते हुए नुब्रा वैली देखने जाइएगा। दुनिया के सबसे ऊंचे मोटरेबल रोड खारदुला पास में आपको बर्फ भी देखने को मिलेगी। खारदुला पास में कई किलोमीटर तक आपको रोड के चारों ओर सफ़ेद बर्फ ही बर्फ दिखाई देगी। आप यहाँ कुछ देर रुककर प्रकृति की सुंदरता का आनंद भी ले सकते हैं।
खारदुला पास से होते हुए आप नुब्रा वैली में सबसे पहले हुंडर सैंड डूइंस देखने जाइएगा। हुंडर सैंड डूइंस खारदुला पास से छियासी किलोमीटर दूर है। हुंडर सैंड डूइंस डिस्किट गाँव से लगभग 10 किलोमीटर दूर है। हुंडर सैंड डूइंस में सफ़ेद रेत के पहाड़ जो ऊंचाई पर बर्फ से ढके होते हैं तथा नीचे नुब्रा तथा श्योक नदी का संगम है, वह आपको देखने को मिलेगा। इस स्थान को ठंडा रेगिस्तान भी कहा जाता है। आप यहाँ पर दो कुबड़ वाले ऊँटों की सवारी का आनंद ले सकते हैं। ये ऊँट आपको रेत के सफ़ेद मैदानों तथा कुछ दूर तक पहाड़ों पर भी घुमा के लाएँगे। यहाँ पर आपको एक सुंदर तथा अद्भुत नज़ारा देखने को मिलेगा। देखते ही देखते सफ़ेद रेत पहाड़ों से फिसलकर मैदान में आ जाएगी तथा थोड़ी ही देर में हवा के साथ वापस पहाड़ों पर चली जाएगी। यह क्रम दिन भर सतत चलता रहता है। यहाँ पर आप अपनी आँखों को रेत की आंधी से बचाने के लिए चश्मे का प्रयोग अवश्य करें, क्योंकि यहाँ दिन भर थोड़ी थोड़ी देर में रेत की आंधियाँ चलती रहती हैं। हुंडर सैंड डूइंस में आप पाँच सौ रुपये में एक घंटे ऊँट पर बैठकर हुंडर सैंड डूइंस क्षेत्र का भ्रमण कर सकते हैं। यह रेट प्रति व्यक्ति का होता है। हुंडर सैंड डूइंस देखने के बाद आपको 10 किलोमीटर दूर डिस्किट गांव वापस आना होता है। डिस्किट गांव के चौराहे पर ही आपको एक साफ सुथरा रेस्टोरेंट मिलेगा, जहां आप केवल सौ रुपये प्रति व्यक्ति के रेट से भरपेट लंच कर सकते हैं। लंच में आपको स्थानीय सब्जियों के साथ पनीर की टेस्टी सब्जी भी मिलेगी। हमारी आपको सलाह है कि आप लंच यहीं कीजिएगा, क्योंकि रास्ते में आपको कहीं भी इतना अच्छा तथा इतना रीजनेबल रेट वाला रेस्टोरेंट नहीं मिलेगा। लंच करने के बाद आप डिस्किट गांव में ही एक बहुत फेमस मोनेस्ट्री है, उसे देखने जाइएगा। इस डिस्किट नामक मोनेस्ट्री में सैकड़ों बौद्ध भिक्षु निवास करते हैं, जो विश्व के अलग-अलग देशों से आए हुए होते हैं। डिस्किट मोनेस्ट्री में गौतम बुद्ध की 106 फीट ऊंची प्रतिमा है। यदि आप चाहें तो डिस्किट मोनेस्ट्री के रेस्ट हाउस तथा कैंप में नॉमिनल चार्ज देकर रात भर रुक भी सकते हैं। यह स्थान लद्दाख में पेंगोंग झील के बाद दूसरा सबसे खूबसूरत स्थान है। इस जगह से आपका वापस जाने का मन ही नहीं करेगा। क्योंकि आपने टैक्सी एक दिन के लिए ही बुक की है, इसलिए आपको वापस लेह लौटना ही होगा। डिस्किट मोनेस्ट्री देखने के बाद आप वापस लेह के लिए प्रस्थान करें। लेह पहुंचने के बाद आप अपनी होटल में जाकर डिनर करें तथा रेस्ट करें। अगले दिन अर्थात सातवें दिन आप सुबह अपने होटल में ब्रेकफास्ट करें तथा होटल से चेकआउट करके अपने गृह नगर के लिए जो संबंधित फ्लाइट उपलब्ध हो उससे प्रस्थान करें। हालांकि लेह से मनाली तथा मनाली से दिल्ली के लिए बस सेवा भी उपलब्ध है, परंतु वह आपको फ्लाइट से भी ज़्यादा महंगी पड़ेगी तथा घर तक पहुंचने में आपको तीन दिन लग जाएंगे। इसलिए आप फ्लाइट से ही वापस दिल्ली तक या अपने शहर तक जाइएगा।
ऐसा नहीं है कि लद्दाख में घूमने के लिए और जगह नहीं है। यदि आपके पास एक दिन और एक्स्ट्रा हो तो आप कारगिल भी देखने जा सकते हैं। कारगिल लेह से 216 किलोमीटर दूर है तथा यदि सुबह जल्दी निकला जाए तो एक दिन में कारगिल का भ्रमण करके वापस लेह लौटा जा सकता है। अब हम लेह लद्दाख ट्रिप से जुड़ी प्रमुख बातों पर चर्चा करते हैं। गौरतलब है कि लद्दाख में कई सारे प्रतिबंधित क्षेत्र होते हैं जिनमें प्रवेश करने के लिए इनर लाइन परमिट, जिसे आईएलपी कहते हैं, लगता है, जो कि लेह के डिप्टी कमिश्नर ऑफिस से ही बनता है। यह परमिट भारतीय सेना pangong lake, Nubra valley, khardung la pass आदि के रास्ते में चेक पॉइंट पर देखती है। आठ सौ बीस रुपये में छः दिन के लिए यह इनर लाइन परमिट बन जाता है। यह परमिट आपके आधार कार्ड, पासपोर्ट या ड्राइविंग लाइसेंस की फोटोकॉपी के आधार पर बनता है। आप बिल्कुल चिंता न करें, यह परमिट आप जब लद्दाख में अपनी होटल में चेक इन करते हैं तो होटल वाले ही बनवा देते हैं। वह आपसे आपके आईडी कार्ड की फोटोकॉपी लेते हैं तथा अगले दिन सुबह आपको परमिट दे देते हैं। यदि आप चाहें तो लेह के डिप्टी कमिश्नर ऑफिस से स्वयं भी जाकर यह परमिट केवल अपनी आईडी कार्ड देकर तथा एक फॉर्म भरकर प्राप्त कर सकते हैं। आप स्वयं लेह के डिप्टी कमिश्नर ऑफिस जाएंगे तो यह परमिट केवल छह सौ बीस रुपये में ही छः दिन के लिए बन जाएगा। परंतु बेहतर यह है कि आप होटल के रिसेप्शन पर अपनी आईडी देकर ही परमिट बनवा लीजिएगा। इससे आप लेह के डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में जाने से तथा लाइन में लगने से बच जाएंगे और समय की भी काफ़ी बचत होगी। यह परमिट लेह में जगह जगह बैठे ट्रेवल एजेंट भी तत्काल बनवा देंगे, इसलिए आप इस परमिट की ज़्यादा चिंता न करें। यह परमिट ऑनलाइन भी बन जाता है। इस ट्रिप से जुड़ी कुछ बातें और याद रखें। लेह लद्दाख में तापमान बहुत कम होता है, इसलिए अपने साथ अच्छे गर्म कपड़े अवश्य रखिएगा। लेह लद्दाख ट्रिप में अपने साथ अच्छी ग्रिप वाले जूते ही रखें। इस ट्रिप में महिलाओं को भी चप्पल की जगह अच्छे स्पोर्ट्स शूज़ ही पहनने चाहिए, क्योंकि चप्पल में लद्दाख में चलने में बहुत परेशानी होगी। इस ट्रिप में यदि आपके साथ बुजुर्ग लोग हैं तो उनके स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। लेह लद्दाख में प्लास्टिक प्रतिबंधित है, तो आप पर्यावरण फ्रेंडली सामग्री का ही उपयोग करें। अपने साथ पीने के पानी के लिए स्टील की बोतल ही लेकर जाएं। लद्दाख में टैक्सी वालों से जमकर बार्गेन करें, क्योंकि कई टैक्सी वाले टैक्सी का किराया चार से पाँच गुना तक ज़्यादा बताते हैं। आप टैक्सी बुक करने से पहले यह देख लें कि वह कितने किलोमीटर लेके जाएगा तथा वह प्रति किलोमीटर कितना चार्ज कर रहा है। यह बात आप गांठ बांध लें कि टैक्सी वालों तथा ट्रेवल एजेंट के पैकेज बिल्कुल नहीं लेंगे, क्योंकि यदि आप पैकेज ले लेंगे तो आपके बुरी तरह ठगाने की संभावना है। ट्रेवल पैकेज लेने पर टैक्सी वाले ठीक ढंग से घुमाते नहीं हैं तथा केवल खाना पूर्ति करते हैं। चाहे होटल वाले, टैक्सी वाले या ट्रेवल एजेंट कितना ही बोले, आप डेली बेसिस पर ही टैक्सी हायर कीजिएगा। केवल pangong lake के लिए ही दो दिन के लिए टैक्सी किराए पर लीजिएगा, बाकी प्रतिदिन टैक्सी डेली बेसिस पर ही लीजिएगा, अन्यथा लेह के टैक्सी वाले तथा ट्रेवल एजेंट आपके पॉकेट में बड़ा सा होल कर देंगे।
अब हम सात दिन की इस लेह लद्दाख ट्रिप के अधिकतम कुल खर्च की बात करते हैं। चार लोगों का आने जाने का फ्लाइट का कुल किराया लगभग बीस हज़ार रुपये, चार लोगों का सात दिन का टैक्सी का कुल किराया लगभग अठारह हज़ार रुपये, चार लोगों का सात दिन का होटल का किराया दस हज़ार रुपये, चार लोगों का सात दिन का भोजन का खर्च आठ हज़ार रुपये, चार लोगों का सात दिन का साइट सीइंग तथा एक्टिविटी का खर्च तीन हज़ार रुपये, चार लोगों का लद्दाख में सात दिन का अधिकतम कुल खर्च फिफ्टी नाइन थाउजेंड रुपीज़। इसे हम चार से डिवाइड करते हैं तो प्रति व्यक्ति कुल खर्च चौदह हज़ार सात सौ पचास रुपये आएगा। इस प्रकार आप केवल चौदह हज़ार सात सौ पचास रुपये में शानदार तरीके से टैक्सी तथा फ्लाइट को शामिल करते हुए लद्दाख घूम सकते हैं। यदि आप टैक्सी की जगह शेयर टैक्सी का इस्तेमाल करते हैं तो यात्रा खर्च बहुत कम हो जाएगा। तो अब इंतज़ार मत कीजिए, जल्दी ही लद्दाख घूमने का प्लान बनाइएगा। यदि आपको हमारी जानकारी सही तथा उपयोगी लगी हो तो प्लीज़ हमारे channel explore India with Vikas अर्थात travel and explore को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.